हरियाना वासियों के लिए खुश कबरी बस की यात्रा अब होगी आसान जी हाँ सर्दियों का मोसम शुरू हो गया है और इस मोसम को देखते हुए हरियाना रोडवेस ने यात्रियों की सुविधा के लिए एक बड़ा फैसला ले लिया है ये खबर हर इनसान से जुड़ी हुई है दरसल हरियाना रोडवेस ने लोगों की सुविधा को देखते हुए ठंड के मोसम में AC बसों में हीटर भी लगवा दिये है ऐसी छे बसे हरियाना से दिल्ली और चंडिगण के रूट पर चल रही है बसों में हीटर लग जाने से लोगों को कड़ाके की ठंड से सफर करने में थोड़ी राहत मिलेगी आपको बता दे कि हिसार डीपो पर AC और हीटर वाली 10 बसे आनी थी इनमें से 6 बसे आ भी गई है और हरियाना रोडवेस ने अब AC बसों की शुरुआत कर दी है जिनमें AC के साथ साथ हीटर भी लगे है जैसे गर्मियों में लोगों को AC बसे राहत देती है वैसे ही सर्दियों से लोगों को राहत देने के लिए हर्याना रोडवेस ने हीटर वाली बसों की शुरुआत की है अगर आप हिसार या इसके आसपास के रहने वाले है तो आपके लिए ये बहुती रहत भरी खबर है हिसार रोडवेस धिपो के स्टेंड परबंदक सुरेंदर सिंग ने बताया कि 10 एसी और हिटर वाली बसे हिसार डिपो के लिए आनी थी इन में से 6 बसे आ भी गई है ये बसे फिलाल दिल्ली और चंडीगट रूट पर चल रही है इन बसों में 52 सीटे है फिलाल ये बसे दिल्ली के रूट पर नौन स्टॉप चल रही है आपको बता दे कि आने वाले कुछ दिनों में गुरुगराम की तरफ भी ये खास बसे चलेगी वही दूसरी तरफ रोडवेस की इस सेवा को लेकर यात्रियों में भी खासा उत्सा देखने को मिल रहा है फिलाल के लिए इतना ही ऐसी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहे न्यूज ब्रोडकास्ट 24 नमस्का